दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Englishaniyat पर। और इस figure of speech की सीरीज़ में आज का ये हमारा दूसरा वीडियो है। इससे पहले का जो वीडियो था उसमें हमने सिमिली, मेटाफर और ऑक्सीमोरॉन को डिस्कस कर लिया था। और आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है Personification, Hyperbole और Onomatopoeia का। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगेगी। अगर आप किसी भी इंग्लिश कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल का प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो कि इंग्लिश लिटरेचर से है तो भी हमारा प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। और अगर आप किसी भी क्लास नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबा दें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपने वीडियो। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले Personification से। Personification क्या होता है वो जान लेते हैं। In personification, inanimate objects and abstract ideas are thought of as having life. That is, personification is to endow intelligence as personality to inanimate things to give the impression as if they were living beings. इसका मतलब क्या हुआ, हम बहुत ही आसान भाषा में समझते हैं कि Personification हमको वहाँ पर देखने को मिलता है जहाँ पर भी कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जो कि नॉन लिविंग बीइंग है या फिर जिसका फिजिकली कोई भी हमको बॉडी नहीं देखने को मिलती है, ठीक है, वो फिजिकल वर्ल्ड में नहीं है, वो एब्स्ट्रैक्ट है, उसको सिर्फ हम फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वो वास्तव में नहीं है। तो जब ऐसे कोई ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उन ऑब्जेक्ट्स को इस तरह से किसी भी लाइन में दिखाई जाए जैसे कि वो मानो कि वास्तव में एग्जिस्ट करता है इस फिजिकल वर्ल्ड में, है ना। तो जब भी हमको कोई भी ऐसी चीज़ हमको किसी भी लाइन में मिलती है तो वहाँ पर हमारा Personification figure of speech होता है। एग्जाम्पल से समझेंगे बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे death lays his icy hands on kings, यानी कि जो डेथ है, मृत्यु है, वो अपने ठंडे हाथ राजाओं पर रखती है। अब हमको पता है कि डेथ जो है कोई इंसान नहीं है, कोई ऑब्जेक्ट नहीं जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, पकड़ सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर जो डेथ है ये एक इनएनिमेट ऑब्जेक्ट है, ये एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है, एब्स्ट्रैक्ट थिंग है जिसको हम देख या छू नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी इसको ऐसे दिखाया गया है जैसे मानो कि उसके हाथ होते हैं, वो किसी के ऊपर अपना हाथ रखता है, लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ नहीं होता है। ये बस हमको समझने के लिए हमारे इंटेलिजेंस के हिसाब से उसको समझते हैं, उसकी मीनिंग निकालते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हमारा क्या है, Personification है। ऐसे ही अगला एग्जाम्पल देखिए, anxiety sitting on her face, यानी कि उसके चेहरे पर जो चिंता है वो बैठी हुई थी। अब चिंता कोई लड़की कोई लड़का तो है नहीं, कोई इंसान तो है नहीं जो बैठे हम देखें कि ये देखो बैठा हुआ है, है ना। हमको बस दिखता है कि वो बहुत ही उदास है, तो हमने कहा कि उसके चेहरे पर उदासी दिख रही है, इसके लिए हमने लिख दिया anxiety sitting on her face.
तो एंग्जाइटी क्या है? एक एब्स्ट्रैक्ट चीज़ है, एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है, लेकिन उसको इस तरह से दिखाया गया कि मानो वो फिजिकल वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती हो, तो यहाँ पर इसीलिए इसको Personification कहा जाता है। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे से रिलेट करेंगे इसको कि लव इज़ ब्लाइंड, प्यार अंधा होता है। अब प्यार तो कोई इंसान है नहीं जिसकी दो आँखें हों, वो आँखें फूट गई हों तो वो अंधा हो गया हो, है ना। वास्तव में प्यार एक फीलिंग है, एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है, जिसको हम बोलते हैं प्यार अंधा होता है। तो इस तरह से जहाँ पर भी हमको ऐसे कोई भी आइडियाज़, कोई भी ऐसे सेंटेंसेस मिलते हैं तो हमको समझ में आ जाता है अच्छे से कि ये Personification का एक एग्जाम्पल है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं Hyperbole की। तो Hyperbole बहुत लोग बोलते हैं, Hyperbole बहुत लोग बोलते हैं। ये क्या होता है? Hyperbole is an exaggeration और overstatement for the sake of making greater impression. Hyperbole कुछ नहीं है, आप लोगों ने सुना होगा बड़ा बड़बोला है, है ना, कोई भी बातें बड़ा चढ़ा के करता है, जबकि वास्तव में वैसा हो नहीं सकता, लेकिन फिर भी वो ऐसा दिखाता है कि ऐसा है। तो जहाँ पर भी इस किसी भी सेंटेंस में हमको ऐसे दिखाया जाए कि बहुत ज़्यादा उस चीज़ को बढ़ा चढ़ा के उसकी तारीफ़ की जाए, उसके बारे में बताया जाए, तो वहाँ पर Hyperbole होता है। एग्जाम्पल से समझेंगे। एग्जाम्पल है all the perfumes of Arabia will not sweeten this little hand. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि अरेबिया के, अरब के जितने भी इत्र हैं, जितने भी परफ्यूम्स हैं, वो सभी मिला करके भी इस छोटे से हाथ को महका नहीं सकते। ऐसा हो सकता है? बिल्कुल ऐसा इम्पॉसिबल है। एक बूंद भी अगर कहीं भी आप परफ्यूम का लग जाता है तो आपको महकने लग जाता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर बढ़ा चढ़ा करके बात की गई है उस छोटे से हाथ के बारे में, तो इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा एग्जेगरेट कर दिया गया है, तो इसलिए यहाँ पर Hyperbole होगा हमारा figure of speech. अगला हम देखते हैं, हमारा हैमलेट नॉवेल से लिया गया है ये स्टेटमेंट, ये, अ, sentence, O Hamlet thou has cleft my heart in twain. अब यहाँ पर जो क्लेफ्ट वर्ड यूज़ हुआ है, ये जो क्लेफ्ट है ये कभी भी, ये वैसे तो दरार के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन दरार कभी भी इंसान के जो दिल में दरार होती है उसके लिए नहीं यूज़ किया जाता है, ये पहाड़ों में जो दरारें होती हैं उसके लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पर हैमलेट की प्रेमिका उनसे कहती हैं कि ओ हैमलेट, तुमने मेरे दिल को तोड़ के अलग-अलग कर दिया, दो कर दिया, लेकिन यहाँ पर कौन सा, जैसे एक पहाड़ का दर्रा, पहाड़ में दर्रा पड़ जाता है, पहाड़ टूट जाता है, उस तरह से मेरा दिल टूटा है। यहाँ पर भी एग्जेगरेट किया गया है, ओवर इसमें ओवर स्टेटमेंट दिया गया है। तो इस तरह से Hyperbole हम समझ जाते हैं कि जिस भी किसी सेंटेंस में किसी छोटी सी बात को बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके किया जाए, जिससे कि बहुत ज़्यादा ग्रेट इंप्रेशन पड़े, सामने वाले पर बहुत ज़्यादा बुरा, बहुत अच्छ-, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़े, तो वो होता है हमारा, वो figure of speech हमारा Hyperbole figure of speech कहलाता है। ठीक है, बात कर लेते हैं Onomatopoeia की। तो Onomatopoeia क्या है? आप जब इसको बोलते हैं आपको बोलने में बहुत अच्छा लगेगा Onomatopoeia. तो ऐसे ही आप याद रखेंगे कि in onomatopoeia sound suggests meaning और सेंस।
जब भी किसी सेंटेंस में हमको कोई भी साउंड किसी मीनिंग या सेंस के बारे में बात बताता हो तो वहाँ पर हमारा Onomatopoeia होता है। एग्जाम्पल समझेंगे। The murmuring haunt of flies on summer eve, यानी कि गर्मियों के शाम को मक्खियों के भनभनाने की आवाज़। तो यहाँ पर भनभनाना किसके लिए, कौन सा वर्ड यूज़ किया है भनभनाने के लिए? Murmuring, murmuring haunt of flies, मच्छियों का ब, अ, बोलना, मच्छियों की जो आवाज़ होती है भनभनाना, उसको मर्मरिंग यूज़ किया गया है। ऐसे ही अगला सेंटेंस है, I heard chirping of the bird, मैंने पंछी की, अ, चहकने की आवाज़ सुनी। तो यहाँ पर चहकने के लिए क्या यूज़ किया गया है? चिर्पिंग। क्यों? क्योंकि बर्ड्स मोस्टली चिर्प चिर्प करती हैं, है ना। तो जब भी किसी सेंटेंस में ऐसे हमने एक पोएम है, हम लोगों ने पढ़ी होगी, अ, चर्च गोइंग पोएम है, उसमें द डोर थर्ड शर्ट लिखा जाता है, या फिर किसी सेंटेंस में भी आपने देखा होगा कि थर्ड शर्ट, थर्ड शर्ट यानी कि ऐसे बंद करना कि उसमें से थर्ड की आवाज़ आए। तो वहाँ पर जो थर्ड है वहाँ पर Onomatopoeia होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो साउंड है वो हमको मीनिंग देता है कि कैसे बंद किया गया, थर्ड से बंद किया गया, यानी जोर से बंद किया गया। तो ऐसे ही किसी सेंटेंस में हमको अगर कोई भी साउंड या कोई भी साउंड का जो, आ, हमको साउंड कोई सजेस्ट करे कि क्या मीनिंग होगा, क्या सेंस होगा इस साउंड का, तो वहाँ पर हमारा Onomatopoeia हो जाता है। तो यहाँ पर ख़त्म होती है हमारी आज की वीडियो। आशा करता हूँ कि ये सेंटेंस, माफ़ कीजिएगा, आशा करता हूँ कि ये figure of speech जो है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।